जरूर करें ये काम, बेहतर होते हैं इनके परिणाम। नंबर एक, घर से बाहर जाते समय अपने बड़े और माता पिता का आशीर्वाद अवश्य लें। घर में बड़े ना हो तो भगवान के चरण छूकर ही घर से बाहर जाएं। आपके मन में सकारात्मकता बनी रहेगी जो आपकी सफलता का कारण होती है। नंबर दो, कोशिश करें कभी भी किसी के घर जाएं या अपने खुद के घर लौटें तो कभी भी खाली हाथ ना जाएं, कुछ ना कुछ छोटा बड़ा कुछ अवश्य लेकर जाएं। इससे आपके भाग्य को बल मिलता है और दूसरों का आशीर्वाद। नंबर तीन, कभी भी घर वापस आकर जूते, चप्पल, बैग, कपड़े इत्यादि इधर उधर ना फैलाएं, बल्कि सभी चीजों को यथास्थान पर रखें। इससे एक तो आपका घर सुंदर होगा, दूसरा माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको मिलेगा। नंबर चार, सुबह सवेरे ब्रह्म मुहूर्त में जागें और बिस्तर से जब भी उठकर बैठें तो हमेशा दाएं तरफ करवट लेकर उठना चाहिए। नंबर पाँच, सुबह उठते ही सबसे पहले अपनी हथेलियों को देखें और अपने माथे पर लगाएं और भगवान को एक नई सुबह देने के लिए धन्यवाद करें। नंबर छह, सुबह के नाश्ते से पहले एक रोटी के चार भाग करें। पहला भाग भगवान को समर्पित करें, दूसरा भाग गाय को दें और तीसरा भाग कुत्ते के लिए रखें और चौथा भाग पक्षियों को डालें। नंबर सात, सुबह नाश्ते से पहले एक लोटा जल सूर्य देव को अर्पित करें और उनका आशीर्वाद लें ताकि दिन भर आपके जीवन में रोशनी बनी रहे। वीडियो की जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों खुश रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें। मेरी आप सबके लिए यही प्रार्थना है। धन्यवाद।